बची हुई रोटी से इतनी बेहतरीन और महँगी रेसिपी बन सकती है। आपको ये रेसिपी देखने के बाद पता चलेगा और देखकर हैरान हो जाएँगे। बच्चों से लेकर बड़े तक इस रेसिपी को खाने के लिए टूट पड़ेंगे। तो चलिए देखते हैं ये रेसिपी कैसे बनाते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे ले लिया है तीन रोटियाँ। तो ये हमारे घर पे रात को बची थी, ज़्यादा रोटियाँ बन गई थी तो उसमें से मैं तीन रोटियाँ निकाल ली हूँ। तो रोटियाँ चाहे ताज़ी रहे या बासी रहे, इस रेसिपी को आप बना सकते हैं। तो आप ज़्यादा रेसिपी बनाना चाहते हैं तो आप ज़्यादा रोटियाँ का इस्तेमाल करके बना सकते हैं। तो रोटियाँ को अब करेंगे क्या, छोटे बड़े टुकड़ों में इसको तोड़ लेंगे। आप चाहे तो छोटे छोटे टुकड़ों में भी तोड़ सकते हैं या बड़े बड़े टुकड़ों में इसको तोड़ सकते हैं। इस तरह से सभी रोटियाँ को तोड़ लेंगे। आज जो मैं बची हुई रोटी से रेसिपी बनाने वाली हूँ फ्रेंड, वीडियो पूरा देखिएगा, आप सभी को बहुत बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। और इस रेसिपी को आप सात से आठ दिन तक स्टोर करके खा सकते हैं। और या बर्थडे पार्टी में भी आप जिसको भी बनाकर खिला देंगे ना तो जान ही नहीं पाएगा कि ये रोटी का रेसिपी है। तो अब रोटियों को मैं तोड़ ली हूँ, अब रोटियों को इसको भून लेंगे। तो ध्यान रखिएगा, गैस का फ्लेम हाई रखना है, हाई फ्लेम पे रोटियाँ को चलाते हुए भूनना है। तो दो से तीन मिनट तक हाई फ्लेम पे भूनना है। उसके बाद मीडियम लो फ्लेम पे दो से तीन मिनट तक भून लेना है। तो ये छः मिनट तक रोटी को अच्छा से भून लेना है, जब तक ये रोटी क्रिस्पी ना हो जाए, कड़ी ना हो जाए, तब तक रोटियाँ को भूनना है। तो मैं तोड़ के भी दिखा देती हूँ। तो देख सकते हैं कि ये रोटी जो है क्रिस्पी हो गई है। आप चाहे तो इसमें घी भी डाल के भून सकते हैं, लेकिन मैं ऐसे ही भूनी हूँ, काफ़ी अच्छा से भुना गई है। अब गैस को बंद कर देंगे, रोटियाँ को रख देंगे ठंडी होने के लिए। उसके बाद में कढ़ाई में डाल देंगे दो चम्मच घी। तो हाँ फ्रेंड, घी डालना है, तेल बिल्कुल भी नहीं डालना है। घी का जो टेस्ट है काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगेगी। और इसमें हम डाल देंगे काजू और बादाम। तो दो दो टुकड़ों में कट कर लिए हैं। और काजू और बादाम को इसको हल्का सा भून लेंगे ताकि काजू और बादाम में अच्छा सा टेस्ट आ जाए और सोनापन आ जाए। तो ज़्यादा समय तक नहीं भूनना है, मीडियम लो फ्लेम पे दो मिनट तक भून लेना है ताकि इसका कलर चेंज हो जाए, हल्का सा गोल्डन हो जाए और सोनापन आ जाए। तो दो मिनट हो गई है, कलर भी चेंज हो गई है। अब फटाफट से हम निकाल लेंगे। और इस समय गैस का फ्लेम मीडियम लो कर देना है।
एकदम लो कर देना है, तेज़ रखेंगे तो जलने का डर रहेगी। अब जो ये घी बची हुई है ना, हम इसको निकालेंगे नहीं, इसमें हम डाल देंगे एक कटोरी भर के चीनी। इसी के साथ हम डाल देंगे डेढ़ कटोरी पानी। एक कटोरी चीनी है तो डेढ़ कटोरी इसमें पानी डाल देना है और इसको गाढ़ा चाशनी बनाकर तैयार कर लेना है। इतना गाढ़ा चाशनी बनाना है कि ये चिपचिपा आने लगी। तो देख सकते हैं फ्रेंड, इसमें एक बादाम रह गई थी, उसको मैं निकाल दे रही हूँ, छूट गई थी, दिखा नहीं था मुझे कढ़ाई में। तो चाशनी को चलाते हुए हाई फ्लेम पे अच्छा से पका लेंगे ताकि चाशनी पूरी तरह से पक जाए और चिपचिपाहट आने लगे। तो मैं दिखा दे रही हूँ, तो देख सकते हैं चिपचिपाहट आने लगी है चाशनी में। इसको तार नहीं बनाना है, सिर्फ चिपचिपाने लगे। इसके बाद में इसमें डाल देना है दूध। तो ये मैं पहले से दूध को गर्मा के रखी थी, हल्का गर्म है दूध, आप चाहे तो ठंडी दूध भी डाल सकते हैं। एक कप दूध डालने के बाद यहाँ पे मेरे पास मलाई थी दूध की, तो ताज़ी मलाई है तो इसको भी मैं डाल दे रही हूँ। अगर आपके पास है तो डाल सकते हैं, नहीं तो हटा सकते हैं। मेरे पास मलाई थी इसलिए मैं मलाई डाल दे रही हूँ। अगर आपके पास है तो डाल सकते हैं, नहीं तो हटा सकते हैं। और मलाई दूध को अच्छा से मिला लेंगे ताकि मलाई और दूध और अच्छा से मिक्स हो जाए। तो इस समय गैस का फ्लेम हाई रखेंगे, हाई फ्लेम पे ही पकाएंगे। तो देख सकते हैं मलाई दूध मिल गई है। अब इसमें हम डाल देंगे आधा कप पानी। अगर आप पानी नहीं डालना चाहते हैं तो आधा कप दूध और डाल सकते हैं। और इसमें डाल देंगे इलायची। तो यहाँ पे मैं साबुत इलायची की इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहे तो पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर ये इलायची का फ्लेवर आपको पसंद नहीं है तो हटा सकते हैं। अब दूध में उबाल आने के लिए हम छोड़ दिए हैं, तब तक ये रोटी ठंडी हो गई है। अब इसका हम पाउडर बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये मिक्सी जार में सभी रोटी को हम निकाल लेंगे। अगर रोटी ज़्यादा है तो आप दो से तीन बार पाउडर बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो देख सकते हैं फ्रेंड, पाउडर बनके तैयार हो गई है इस तरह से। तो इसको बारीक नहीं पीसना है, दरदरा ही पीसना है इस तरह से। तो जिस तरह से सूजी रहती है ना, उससे थोड़ा सा मोटा ही पीसना है। इस तरह से पाउडर पीस के तैयार कर लेना है। अब निकाल लेना है दूसरे बर्तन में। भूनने से देख सकते हैं कि कलर भी अच्छा आई है और अच्छा पिस भी गई है। अब इसमें उबाल आ गई है दूध में, अच्छा से पक भी गई है। अब इसमें हम डाल देंगे ये जो हम रोटी का पाउडर बना के रखे हैं। तो गैस का फ्लेम इस समय हाई रख देंगे, हाई फ्लेम पे डालेंगे और इसको चलाएंगे, मिक्स करेंगे ताकि जो रोटी है पूरी तरह से दूध में मिल जाए। तो फ्रेंड ध्यान रखिएगा, गैस का फ्लेम इस समय हाई रखना है, हाई फ्लेम पे ही पकाना है। इसके बाद इसमें डाल देना है नारियल का बुरादा। अगर आपके पास नारियल का बुरादा नहीं है तो नारियल को कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं। कुछ ड्राई फ्रूट डाल देंगे, काजू बादाम डाल देंगे इसमें।
आप अपने पसंद के हिसाब से ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं, जो भी ड्राई फ्रूट आपको पसंद है आप डाल सकते हैं। तो देख सकते हैं फ्रेंड, उबाल आने लगी है। अब इस समय गैस का फ्लेम मीडियम लो कर देंगे। मीडियम लो फ्लेम पे चलाते हुए अच्छा से इसको पकाएँगे जब तक ये पूरी तरह से सूख न जाए, जो दूध है इसमें का। तो फ्रेंड, आप लोग को मैं याद दिला देती हूँ कि आज की बची हुई रोटी की रेसिपी आप लोग को कैसी लग रही है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। अगर बची हुई रोटी की रेसिपी आप लोग को पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर से करिएगा। और जो लोग हमारे चैनल पे नए नए आए हुए हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अब देख सकते हैं फ्रेंड, तीन से चार मिनट हो गई है, पूरी तरह से सूख गई है। अब हम इसको निकाल लेंगे दूसरी बर्तन में। तो यहाँ पे मैं ली हुई एक थाली, उसमें लगा दूँगी घी। घी लगाने के बाद में अब इसके ऊपर हम फैलाएँगे। तो घी अच्छा तरह से लगा देने से काफ़ी अच्छा से ये निकलेगी। तो थाली पे सभी ये जो रोटी का जो हम बनाने वाले हैं मिठाई काफ़ी ज़्यादा टेस्टी है। तो सभी पेस्ट को इस तरह से थाली पे फैला देंगे अच्छा से। तो आपको कितना मोटा रखना है, कितना पतला रखना है, आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। और इस बात का ध्यान रखिएगा आप लोग कि ठंडी होने के बाद इसको नहीं सेट करना है, गरम गरम ही सेट करना है। अगर ठंडी हो जाएगी तो ये सूखा हो जाएगा, तो इसलिए गरम गरम सेट करेंगे तो अच्छा से इसमें सेप आएगी। अब क्या करेंगे, एक कटोरा लेंगे इस तरह से और हल्का सा घी लगा देंगे। घी लगाने के बाद इस तरह से प्रेस करेंगे इसके ऊपर तो अच्छा सा शाइनिंग आएगी इसके ऊपर और अच्छा सा ये सेट हो जाएगी। तो देखने में इसका जो लुक है काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा, देख सकते हैं। अब क्या करेंगे, चाकू से साइड साइड से हल्का हल्का कट करेंगे, एकदम नीचे तक नहीं कट करेंगे, सिर्फ हल्का हल्का ऊपर इस तरह से चिन्ह लगा देंगे कट करके, ताकि जो ड्राई फ्रूट हम इसके ऊपर सजाए और बाद में जब हम कटिंग करेंगे तो ड्राई फ्रूट बिल्कुल ऐसे की वैसे रहेगी, इधर उधर नहीं हटेगी। तो आपको कैसा कटिंग करना है तो मैं बर्फ़ी की तरह कटिंग कर रही हूँ, जिस तरह से बर्फ़ी रहती है ना उस तरह से। अब क्या करेंगे, चिन्ह के बीचों बीच में हम कुछ ड्राई फ्रूट लगा देंगे, जो हम भून के रखे थे काजू बादाम वो लगा देंगे। आप चाहे तो आप चांदी वर्क भी लगा सकते हैं, लेकिन क्या है कि चांदी वर्क जो है ना खाने में नुकसान करती है, तो उसको मत लगाइएगा। मैं तो यही कहूँगी, ज़्यादा अच्छा रहेगा कि आप नारियल का बुरादा या ड्राई फ्रूट ही लगाए तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। अब जो हम चिन्ह लगाए थे ठंडी हो गई है तो इस तरह से हम कटिंग कर लेंगे। तो देख सकते हैं कि पूरी तरह से ये सेट भी हो गई है ठंडी होने के बाद अच्छा से। अभी साइड साइड का है ना इस तरह से हम निकाल लेंगे। आप चाहे तो इसको ऐसे भी खा सकते हैं, जो साइड साइड से बिल्कुल मत फेंकिएगा। काफ़ी ज़्यादा ये जो हम आज मिठाई बनाए हैं रोटी से ना, कोई भी नहीं जानेगा कि रोटी से मिठाई बनाया हुआ है।
तो लीजिए फ्रेंड, देख सकते हैं कितना अच्छा रोटी की बर्फ़ी बनकर तैयार हो गई है। जैसे लग रहा है कि ये मावा का बर्फ़ी है। जिस तरह से हम दूध का बर्फ़ी बनाते हैं, दूध को जलाकर, उसी तरह से एकदम लग रही है। और खाने में फ्रेंड यकीन मानिए बिल्कुल वही टेस्ट आती है जिस तरह से हम नारियल का बर्फ़ी खाते हैं या मावा का बर्फ़ी खाते हैं। और अच्छा सा और लुक देने के लिए इसके ऊपर हल्का हल्का नारियल का बुरादा डाल देंगे ताकि इसका जो लुक है काफ़ी अच्छा दिखे। और फ्रेंड आप मेरे कहने पे ज़रूर एक बार ट्राई करके देखिएगा, फिर कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो I hope आज की रेसिपी आप लोग को बहुत ज़्यादा आप लोग को पसंद आई होगी। तो तोड़ के भी दिखा देखते हैं, देख सकते हैं कि काफ़ी अच्छा से सेट भी हो गई है। जिस तरह से बर्फ़ी रहती है उसी तरह से एकदम बनकर तैयार हो गई है। क्योंकि इसमें मैं दूध डाली थी और नारियल का बुरादा डाली थी, इसके वजह से ये जो रोटी का मिठाई बनकर तैयार हुई है काफ़ी ज़्यादा टेस्टी है। रोटी को भून के बनाने से पता ही नहीं चलता है कि रोटी का मिठाई है। अब जिसको भी मैं खिलाई ना, कोई भी नहीं कहा कि रोटी का मिठाई है। तो आप भी ज़रूर से ट्राई करिए। फिर कल मुलाकात होगी एक दूसरी रेसिपी के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय, इंजॉय।